सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके YouTube channel my IGNOU solution में। एंड मैं प्रेरणा सिंह आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी BLII 011 Libraries An Introduction के फ्री Solved Assignment बेसिक किस तक के लिए, यानी कि जिन स्टूडेंट्स ने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया है ये Assignment केवल उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर आपको इन Assignment का PDF चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कीजिए, कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। एंड अदरवाइज जब मैं आपको Solved Assignment दिखाऊँ तो आप वीडियो को पॉज करके आप उन Assignment को नोट डाउन भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो आने वाली वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें। सो स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं अपने फ्री Solved Assignment. तो ये देखिए स्टूडेंट्स, BLII 011 Libraries An Introduction की आपकी Assignment है। और यहाँ पे देखिए आपको कोर्स कोड भी आपको देखने को मिलेगा एंड ये आपका Assignment कोड है। ये देखिए 50 मार्क्स का आपका Assignment है। ये देखिए आपका कोर्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, Libraries An Introduction यूनिट 1 से 8 तक की, यानी कि आपकी जो Assignment में जो क्वेश्चंस आपके लिए लिए गए ये आपकी यूनिट 1 से 8 तक में लिए गए हैं। तो स्टूडेंट्स, आपकी जो Assignment है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, पार्ट 1 और पार्ट 2। ठीक है, पार्ट 1 और पार्ट 2। तो पहले मैं आपके साथ पार्ट 1 जो है वो आपके साथ डिस्कस कर लेती हूँ। Answer all questions in about 300 words, यानी कि आपको इन क्वेश्चंस के आंसर आपको 300 वर्ड्स में देने हैं। All questions carry equal marks, यानी कि पार्ट 1 में जितने भी क्वेश्चंस, जैसे कि आपकी 8 क्वेश्चंस है तो 8 क्वेश्चंस आपके इक्वल मार्क्स के हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है आपका 5 मार्क्स का, सेकंड क्वेश्चन भी आपका 5 का है, तो ऐसे जैसे कि 8 क्वेश्चंस है तो वो आपके 5 5 मार्क्स के क्वेश्चंस आपके बनते हैं। ठीक है, और आप जब इनके आंसर लिखे तो इनके आंसरों को आपको 300 वर्ड्स में एक्सप्लेन करना है। एंड then आपका सेकंड पार्ट है write short notes in about 100 words, यानी कि आपको ये देखिए 4 आपको, अ, टॉपिक्स दे रखे हैं यहाँ पे, तो इनको आपको शॉर्ट नोट्स में लिखना है, वो भी 100 वर्ड्स में। 100 वर्ड्स में आपको इन क्वेश्चंस के आंसर आपको देने हैं। And all questions carry equal, यानी कि आपके पार्ट 2 जो है इसमें आपके 2 2 मार्क्स के ये क्वेश्चंस है। ठीक है, तो ये आपने पार्ट 1 और पार्ट 2 देखा। आपको सभी क्वेश्चनों को आपको अटेम्प्ट करना है, कोई सा भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना। जब आप अपने आंसर को लिखिए तो वर्ड लिमिट पे स्पेशली आप ध्यान दीजिए एंड उसमें कंटेंट लिखे, कंटेंट लिखकर ही अपने आप अपने आंसर को एक्सप्लेन करें और टू द पॉइंट अपने आंसर को लिखे। जो आपसे बोला गया है क्वेश्चन में उसी से रिलेटेड आपका जो आंसर है वो होना चाहिए। सो स्टूडेंट्स, अब हम चलते हैं इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशन पर और देखते हैं कैसे हमने इन क्वेश्चन को सॉल्व करा है।
तो फर्स्टली स्टूडेंट्स, मैं आपके साथ पार्ट वन के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी, तो ध्यान से देखिए। आंसर और questions in about 300 words, यानी कि आपको पार्ट वन में जितने क्वेश्चंस दे रखे हैं आपको उन आंसरों को 300 वर्ड्स में एक्सप्लेन करना है। एंड ऑल क्वेश्चंस के लिए इक्वल मार्क्स, यानी कि जितने भी पार्ट वन में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे वो सभी क्वेश्चन सेम सेम मार्क्स के हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन है आपका, what do you understand by society and explain the stages of societal evolution. ये देखिए क्वेश्चन नंबर टू है आपका, explain the need, purpose and functions of library in society. अगर आप चाहें तो आप वीडियो को पॉज करके आप इन सॉल्यूशन को लिख भी सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे आपको जो मटेरियल हम जो मटेरियल जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं वो एकदम बेस्ट होता है, क्योंकि हम हमेशा यही कोशिश करते हैं हम आपको बेस्ट से बेस्ट मटेरियल हम आपको प्रोवाइड करें, जिससे आपको आपके असाइनमेंट में और आपके आने वाले एग्जाम में आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स आपको मिल पाए। तो ये देखिए इतनी अच्छी तरीके से एक एक चीज़ आपको यहाँ पे समझाई गई है। अगर आप इनको पढ़ते भी हैं तो आपको आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी प्रिपरेशन हो जाएगी। तो यहाँ से देखिए आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है, describe the role of academic libraries. And आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, explain the different roles and responsibilities of specialist in library. And देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, explain the information technology competence needed for library staff. And question number six है आपका, explain the tools that are commonly used for selection of documents for new material in library.
एंड then फिर आपका सेवन क्वेश्चन है, define library records, explain the need for library records. And question number eight है आपका, explain the process and methods of state verification. और यहाँ से आपका पार्ट टू आपका स्टार्ट होता है, जो आपके शॉर्ट नोट्स हैं जिनको आपको हंड्रेड वर्ड्स में लिखना है। तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन है आपका हाइब्रिड लाइब्रेरी। सो स्टूडेंट्स, यहीं पे आपकी जो असाइनमेंट है वो आपकी कंप्लीट होते हैं। और अगर आपको इन असाइनमेंट को नोट डाउन करना है तो आप वीडियो को पॉज करके आप इन असाइनमेंट को नोट डाउन भी कर सकते हैं। अगर आपको इन असाइनमेंट का PDF चाहिए या फिर आपको किसी अदर सब्जेक्ट के असाइनमेंट का PDF चाहिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने डिस्कस करा BLII 011 Libraries : An Introduction के फ्री Solved Assignment basic case तक के लिए। और अगर आपको किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। एंड वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को do like, share and comment करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें।